हूथी पर हुए जबरदस हमले पर अमेरिका और ब्रिटेन को सीधी सीधी चेतावमी दी है इरान और हूथी ने मिलकर एलान कर दिया कि इस हमले के बाद से अब लाल सागर में दुश्मनों के सभी जहाजों पर भयंकर हमले शुरू होने जा रहे हैं खूदी पर खूदी हमले अमेरिका ब्रिटेन का बदला शुरू इस वक्त पूरे मिडलीस्क से लेकर मध्यपूरू एशिया तक जबरदस्त हमले हो रहे हैं मिडल इस्ट में इसरेल हमास को लगभग सौ दिनों से मिटाने की कोशिश कर रहा है लेकिन हमास अभी भी इसरेली सैनेकों को निशाना बनाया जा रहा है इधर मध्यपूरो एशियाई देश की यमन में मौजूद हो थी विद्रोहियों ने पिछले 40 दिनों के अंदर ऐसा घदर काटा हुआ है कि अमेरिका और इसरेल समेथ 15 देश होथी के हमलों से काप रहे है यमन से घजादर कांपे 15 देश लाल सागर में यमन के हूथी लड़ा के ना सिर्फ अमेरिका और इसरेल के कारगो पर मिसाईयों और प्रोंच से हमले कर रहे है बलकि इसरेल और अमेरिका का साथ देने वाले 13 देशों के मालवाहत जहाजों को निशाना बनाया जा रहा है उन्हें पकड़ा जा रहा है लगभग 2000 से ज्यादा कारगो शिप ने लाल सागर में हूथी के खौफ से जाना बंद कर दिया है हूथी ने लाल सागर में अपने हमलों से ऐसा हाहकार मचा दिया है कि अब अमेरिका और ब्रेटन ने लिलकर यमन में हूथी के खेकानों पर भी दहाशा हमले किया है अमेरिका और ब्रेटन ने यमन में घुसकर हूथी पर भायानक हमले किया है अमेरिकी मीडिया के दावों के मुताबिक हूथी पर अमेरिका और ब्रिटन ने मिलकर मिसाइलों और लड़ाको विमानों से हमले किया है। रिपोर्ट के मुताबिक एक युद्धोत से तॉम हॉक मिसाइलों और लड़ाको जट से हूथी के ठिकानों पर हमला किया गया है। दावों के मुताबिक यमन में हूथी की 16 लोकेशन पर 60 से ज्यादा टारगेट्स को अमेरिका और ब्रेटन ने मिल कर दबाग किया है। जिसकी वज़े से हूथी को भारी नुकसान हुआ है। हूथी के अधिकारी घुसैन अल-एजी ने सुईकार किया है कि अमेरिका और ब्रेटन जहाजों, पंडुपियों और युद्धक विमानों ने बड़े पैमाने पर हमले किये हैं। दावों के मुताबिक अमेरिका और ब्रेटन के हमले में हूथी के कम से कम पांच लोग मारे गए हैं, जब कि 6 से ज़्यादा लोग खायल हुए हैं। अमेरिका और ब्रेटन का ये हमला हूथियों पर हाल के दिनों में सबसे बड़ा हमला है। राशबती बाइडन ने इस हमले को बेहद जरूरी बताया है। और कड़े आदेश देने से पीछे नहीं प्रोका। अमेरिका और योके के हमलों के बाद हूथियों ने भी जंग का एलांग करते हुए जवाबी हमले शुरू कर दिये हैं। हूथी और विदेश मंतरी हुसान अल-एजी ने कहा है कि यमन पर हमला करने वाले अमेरिका और ब्रिटन को गंभीर पर राम भुगतने होंगे। हूथी वे द्रोहियों के कमांडर ने साफ कहा है कि अमेरिकी और यूके की सेना ने बड़े पैमाने पर आक्रामक हमला किया है जिसका हम मूतोड जवाब देंगे। लन तरदद इन शाओ लाह फि फिवल क्ली मा नस्तथिए वसनुआज़ अल्वड़वान अमरिकी ऐए इटिदा अमरिकी लन यबगा अबदा अबदा बिदून रद वर्द लन यकोन फगद बमस्तवा अल्वालिया अल्षी नफ्दत अखीरां इल्रद अक्बर मिन धालिक अब आप ये भी जान लीजिए कि हूथी कहां कहां हमले कर रहा है और कैसे कर रहा है मेरे पीछे की इस बोलती तस्वीर को आप बेहत बारीकी और गौर के साथ देखें क्योंकि इसका पूरा कच्छा चिटा अब हम तफसील से आपके सामने रखने जा रहे हैं दरसल लाल सागर ये लाल सागर है जिससे समझना जरूरी है क्योंकि इस पर ड्रोन हमले किस तरह से हो रहे हैं वो आपको बताते हैं हूती इस वक्त अमारिका और इस्वेल समेत 15 देशों के माल वाहक जहाज यानी कार्गो शिप कार्गो शिप कार्गो शिप कौन सी टार्गेट कार्गो शिप जो आपको इस वक्त जलते हुए नजर आ रहे होंगे इस पर जबर्दस खौसनाक हमले हूती के जरिये किये जा रहे हैं और हैरानी की बात तो ये है कि शिया संगठन चरम पंती संगठन हूती कार्गो जहाजों पर एंटी शिप बेलिस्टिक मिसाल से ताबर तोड़ हमले देखे किस तरह से किये जा रहे हैं जिसकी वज़ा से अमेरिका बिटेन समेत 15 देशों के जहाजों को भारी नुकसान हुआ है यानि कि टार्गेट में है ये कार्गो शिप और इसमें 15 देश शामल हो चुके हैं जिनें ये नुकसान यहाँ पर उठाना पड़ा हूती ड्रोन से भी जहाजों पर हमले पर हमले यहाँ पर किये जा रहे हैं इस बीच अमेरिका को जो दावा है वो यहाँ पर समझ लेना जरूरी हो जाता है देखें ये पूरी अदन की खाड़ी है क्योंकि धीरे धीरे आपको बता रहे हैं कि किस तरह से ड्रोन अटैक कार्गो शिप पर टार्गेट करके किये जा रहे हैं इस बीच अमेरिका का दावा यह है कि हूती को ये ड्रोन इरान दे रहा है और हूती सबसे ज्यादा हमले लाल सागर में कर रहा है यानि कि लाल सागर में इसके हमले सबसे ज्यादा खौफनाक हो रहे हैं जहां भारी नुकसान भी हो रहा है जहां से दुनिया के 20 से ज्यादा देशों के कार्गो शिप गुजरते हैं इसके अलावा अरब सागर में भी हुथी ने अपने खौफनाक हमले जो है वो और भी ज्यादा तेज कर दी हैं, टार्गेट कार्गो शिप जो है वो जलकर खाक यहां पर हो रही है, जिससे यह जो इलाका है वो जंगी इलाके में तब्दील होता जा रहा है, बदलता जा रहा है, जो इन तीन तस्वीरों के जरी आपको समझ आ रहा होगा, यानि कि ग्रोन अटैक, टार्गेट कार्गो शिप और यहां पर भी देखिए, टार्गेट कार्गो शिप की बाद हम कर रहे हैं,